जी बेटा अप अगले पांच कोश्चन करन लगए है एन एम एमस दे दो जार बी दे ठीक है ये पेपर है का एन एमस जिड़ आज पेपर होया है दो जार बी इंपोर्टेंट कोश्चन ने बेटा ते आनल देखने है जिमें पहला कोश्चन देखो दो तो पांच की में बने है देखो दो दुनी चार जमा एक ग्यार पांच तो ग्यारा की में बने है पांच दुनी दस दो गुना एक बट ग्यारा तो चोवी देखो इन भी हमीं बनता है पहला दो नाल गुना ग्यारो दुना बाई एक ते ही बनना जाईदा सी इत्थे आ गय जी धाट इस रोंग अग्य देखो सारे सही नहीं स्ताई गुणा दो देखो सही है श्ताई नो दो नलगुणा गरांगे उधे करके गल्त हो गया क्योंकि अब बिच्छाला गल्था तो अगली गल्था इस अगला देखो संताली गुणा दो चुरन्नमे जमा एक पचन्नमे बनेया ता थोड़ा एदिछ गल्थ किड़ा बिटा चौवी रॉंग अंसर है ठीक है जी अगला देखो अगला सिद्धा इजी का बार माता बार में देखो सारे प्राइम नंबर ने एक पंदरा प्राइम नंबर नहीं है दा रॉंग वर पंदरा है क्लियर है दी चोईस है फूर्थ अगला अगला देखो बेटा कि यह M अक्षर है तो नूँ पताओने 13 अक्षर अलफा बेट दा 13 जिक जोड़ांगे 14 P हुनदा है 16 16 जिक जोड़ांगे 17 D हुनदा है 4 4 जिक जोड़ांगे 5 M जी हुनदा है 7 7 जोड़ांगे 8 W हुनदा है मेरे खेलना 13 जोड़ांगे 14 जोड़ांगे क्लियर है चलो अगला देखो एदेज 1 फर्क है E F दा 1 फर्क है एदेज भी 1 फर्क है P क्यों नहीं हैगा F जी एदेज भी 1 फर्क है एदेज D E इक दा फर्क है अगले दिखो सारे ही प्राइम नमबर नहीं का 69 प्राइम नमबर नहीं है बाकी सारे प्राइम नमबर है देफो इस च्वाइस इस रॉंग थार्ड है दा अंसर है क्लियर है पिटा चलो एद पांच कोश्चन्स ही के आई होप तो नहीं वीडियो पसंद आई होगी थेंक यू